आप लड़के हैं, आप अरेंज मैरिज करने जा रहे हैं, सगाई हो गई है, मंगेतर से कैसे बात करें, करेंगे इसी बारे में बात। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि ek sabak channel को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना फ्री है। आप लड़के हैं, पहले फ़ोन, पहला फ़ोन आप ही करें, क्योंकि वो लड़की है वो नहीं करेगी, उसको आपके फ़ोन का इंतज़ार होगा। दूसरा, जब भी फ़ोन करें उसका हाल पूछें और पहले ही दिन अपने ऑफिस आवर्स का और उसके ऑफिस आवर्स का एक दूसरे से सब बातचीत कर लें, ताकि टाइम फिक्स हो सके, आप दूसरे से आराम से कब बात कर सकते हैं। आप मंगेतर से पूछ सकते हैं कि उसके क्या शौक़ हैं, को क्या घूमना पसंद है, और हंसते हुए यह भी पूछ सकते हैं कि क्या मैं आपको पसंद हूँ, आप मुझसे शादी क्यों करना चाहते हैं। अब क्योंकि वो अरेंज मैरिज कर रही है तो ऑफ कोर्स यह तो अंडरस्टूड है कि वह अच्छी लड़की है, तो वह बोलेगी कि आप मेरे पेरेंट्स की पसंद हैं, उनका फ़ैसला जो भी होगा अच्छा ही होगा, क्योंकि वो हमें हमसे ज़्यादा जानते हैं, आपका अपना घर है, अच्छी जॉब है, देखने में भी आप अच्छे हैं। आप पूछ सकते हैं कि आपको खाना बनाना आता है, तो बताएगी परफेक्ट तो नहीं हूँ, जॉब करती हूँ, कर कर के सीख जाऊँगी। तो आप एक बार फिर बोल दें कोई बात नहीं, पर आपको खाना बनाना तो आता है ना। वेज हो या नॉन वेज आप पूछ सकते हैं। अगर बोलती है वेज हैं तो आप बोल सकते हैं कि मेरे घर में सारे नॉन वेज हैं, आपको नॉन वेज बनाना आता है ना, आप बनाना सीख लें। अगर आपके घर में सारे वेज हैं और वह लड़की सिर्फ नॉन वेज है तो आप कह सकते हैं कि आप बाहर जब मन करे नॉन वेज खा सकते हैं। लड़की से उसके पास्ट के बारे में कभी भी ना पूछें, सबका पास्ट होता है, अट्रैक्शन नेचुरल फीलिंग है, आपका भी पास्ट होगा, इसलिए अब आप अपना पास्ट भी उसको ना बताएं, उसका दिमाग डिस्टर्ब ही होगा, क्या फ़ायदा। इन बातों को जानकर सच तो यह है कि जो बीत गया उसे भूल जाओ, ना पूछो और ना ही बताओ, क्योंकि आप दोनों की नई ज़िंदगी शुरू होने वाली है। जब आप बात करते हैं, जैसे आप बात करते हैं वैसे ही करें, कोई दिखावा ना करें, ताकि उसको आपका नेचर अच्छी तरह समझ आ जाए। अगर वह आपसे आपके बारे में कुछ पूछती है तो जो भी बात है वह सच सच बताएं। झूठ बोलने का, डींगे मारने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि सच शादी के बाद सामने आ ही जाता है। अपने फैमिली मेम्बर्स के बारे में आप ही जानबूझकर बताएं, क्योंकि लड़की को एडजस्ट करने में कोई परेशानी ना आए, इसलिए कि कौन घर में कैसा है, कौन हंसमुख है, कौन गुस्से वाला है, आप बताएं।
आप पूछ सकती हैं, क्योंकि आप आजकल मॉडर्न ज़माना है, कि क्या आप ड्रिंक करती हैं या स्मोक करती हैं, क्लियर कर सकते हैं आप, क्योंकि ये आजकल कोई बड़ी बात नहीं है। आपको अपने हस्बैंड से क्या उम्मीदें हैं? तो वह कहेगी, हर लड़की अपने पति से रिस्पेक्ट चाहती है और वह ये बात बिल्कुल ठीक कर रह, कह रही है और आपको यह समझ लेनी चाहिए। आप पूछ सकते हैं कि अगर कभी मेरी जॉब चली जाए तो आप क्या करेंगी? तो देखें कि वह क्या जवाब देती है, उससे उसकी समझदारी का पता चलेगा। अच्छी लड़की होगी तो बोलेगी, क्या हुआ, अप डाउन तो लाइफ में चलता रहता है, मैं जॉब करती हूँ, क्या परेशानी है, थोड़े दिन बाद आपकी दूसरी जॉब लग जाएगी। अगर वह जॉब नहीं करती होगी तो कहेगी, सेविंग इसी दिन के लिए तो होती है। आप यह पूछ सकते हैं कि आप मेरे साथ अलग रहना चाहती हैं या मेरी फैमिली के साथ। अगर वह कहती है, देखिए मैं अरेंज मैरिज कर रही हूँ तो ज़रूर मैं आपके साथ ही रहना चाहूँगी, जब आपका अपना घर है तो क्यों किराए पर रहना, आखिर माता पिता हमें पाल पोस कर बड़ा करते हैं, अब हमारी बात बारी है उनका ध्यान करने की। आजकल कौन सी बड़ी फैमिली है, अगर मेरी फैमिली से नहीं बनी तो आप क्या करेंगी, या आप पूछ सकते हैं। तो वह कहेगी, समय लगता है एडजस्ट होने में, फिर सब ठीक हो जाता है। अगर वह लड़की एडजस्ट करने को तैयार है तो आपको भी एडजस्ट करना सीखना होगा, आपको भी उस लड़की का बहुत ध्यान रखना होगा। आप अपने मंगेतर को जब भी मिलने के लिए बुलाएं तो वह पब्लिक प्लेस होनी चाहिए। अगर आप लड़की को अकेले कमरे में मिलने के लिए बुलाते हैं, पहली बात तो यह है कि वह नहीं आएगी क्योंकि यह अरेंज मैरिज है। दूसरा, वह अपने पेरेंट्स को बता देगी और उसके पेरेंट्स आपके पेरेंट्स को बताएंगे। आपकी अपनी छवि हर तरफ से ख़राब हो जाएगी, तो यह गलती नहीं करना। अगर आपकी मंगेतर डरी हुई है, घबराई हुई है, तो उससे कंफर्टेबल फील कराएं। अगर वह सिंपल बनकर आई है और आपकी फैमिली मॉडर्न है तो आप कह सकते हैं कि आप बहुत सिंपल रहती हैं, मैं चाहता हूं कि मेरी वाइफ जब पार्टी में जाए तो सब उसे देखते रह जाएं, वह बहुत सुंदर दिखे, तो वह आपकी बात समझ जाएगी कि आप क्या चाहते हैं। हमारे घर में मॉडर्न ड्रेसेस अलाउड हैं। मेरी मॉम तो अभी तक भी डिज़ाइनर गाउन्स पहनती हैं।
अगर आप फाइनेंशियली अच्छे हैं, पैसों से अच्छे हैं, तो आप उससे पूछ सकते हैं कि क्या शादी के बाद भी आप जॉब करना चाहेंगी? वैसे मेरा अच्छा बिजनेस है, अगर आप चाहें तो आप जॉब छोड़ सकती हैं, जो चाहिए मैं आपको दूंगा। वह उस टाइम तो आपको कोई जवाब नहीं दे पाएगी, लेकिन वह यही कहेगी कि ठीक है, मैं आपको सोच कर बताऊंगी। फिर आप पूछना कि आपको कैसे हस्बैंड की उम्मीद है, तो वह जो बोलेगी, जो उसने दुनिया में आजकल वो देख रही होगी वही बोलेगी कि मुझे ऐसे हस्बैंड पसंद नहीं जो लड़के अपनी वाइफ के लिए स्टैंड नहीं लेते, बस चुपचाप अगर उसकी बीवी को सब तंग कर रहे हैं तो वो चुपचाप देखते रहते हैं। अगर मान लो वाइफ जॉब नहीं करती है और वाइफ हस्बैंड से पैसे मांगती है तो उसे एक बार नहीं सौ सौ बार पैसों के लिए हस्बैंड को बोलना पड़ता है। तो यह सब देखकर मुझे बहुत गुस्सा आता है। कहने का मतलब है अगर वह जॉब कर रही है, अगर आप पैसों से अच्छे हैं तभी उसकी जॉब छुड़ाएं, नहीं तो उसे जॉब करने दें। चाहे आप लड़के भी हैं तो भी मैं आपको यही कहूँगी कि अपनी मंगेतर के साथ खींची फ़ोटो को सोशल मीडिया पर ना डालें। आजकल शादी में कोई ज़्यादा समय तो रहता नहीं है, दो तीन महीने का ही गैप होता है। एक बात का और ध्यान करें कि मंगेतर से ऊंची ऊंची आवाज़ में बात ना करें। अगर आप अभी से ऐसा बोलेंगे तो वह सोचेगी कि ये शादी के बाद लड़का मेरा क्या हाल करेगा। हमेशा ज़िंदगी में यही कोशिश करें कि हमें रिश्ता अच्छे से चलाना है और यह कोशिश आपको भी करनी पड़ेगी, क्योंकि आप एक लड़की को अपने घर में ला रहे हैं और लड़की के आने के बाद घर का सारा माहौल बदल जाता है। सगाई समाज के सामने होती है तो ये रिश्ता बना रहे शादी तक, इसलिए सगाई के बाद शादी तक आप समझदारी से समय बिताएं, अपनी मर्जी उस पर ना थोपें। एक बात मैं आपको इसलिए सलाह दे रही हूँ कि वो ज़माने गए जब लड़कियाँ दब कर रहती थी, और अगर आप लड़के हैं और बात बार पर लड़की को टोकेंगे तो आज कोई लड़की यह बात बर्दाश्त नहीं करेगी, चाहे वह जॉब करती है चाहे वह नहीं करती है। इसलिए सोच समझ कर शादी करें। इसलिए शादी इसलिए ना करें कि पहले माँ पर हुक्म चलाता था, अब बीवी पर हुक्म चलाऊंगा।
शादी के बाद बीवी पर दोहरी जिम्मेवारी आ जाती है, अगर वह जॉब करती है तो। अगर वह जॉब नहीं भी करती है तो घर के भी बहुत काम होते हैं। बड़ों की कल को माँ भी उसे ही बनना है, बच्चे की जिम्मेवारी भी उस पर ही आती है। यह ज़िंदगी है, कैसे काटनी है यह आपके ऊपर है कि आप उसे एडजस्ट करके चलाते हैं या हुक्म देकर चलाते हैं। आप अरेंज मैरिज कर रहे हैं, इस रिश्ते से आपके माता पिता की इज्जत जुड़ी हुई है। यह मंगेतर उन्हीं की पसंद है, आपने हाँ की है तभी सगाई हुई है। अगर आप अरेंज मैरिज करने जा रहे हैं तो आप लड़के हैं, क्योंकि मैंने पहले एक वीडियो बना रखी है मैंने कि सगाई के बाद लड़की मंगेतर से क्या बात करे, और यह वीडियो ये है कि सगाई के बाद लड़का मंगेतर से क्या बात करे। तो अगर आप शादी करने जा रहे हैं तो मैंने हमेशा यही कहती हूँ कि अहंकार को बाहर फेंक दें और सब्र को बढ़ा लें, फिर ही शादी करें, तभी शादी चल पाएगी। अपने आप को बदलने की कोशिश आज से शुरू कर दें, आप में जो कमियां हैं उन्हें ठीक करने की कोशिश कर दें। सारी उम्मीदें पत्नी से ही ना करें, अपने आप को भी बदलें। All the best. Video पसंद आए तो ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.